Welcome dear student, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study with Dular में। बच्चों, ये Class 6 का साइंस बुक है, चैप्टर 3 है और इस चैप्टर का नाम है fibre to fabric. फाइबर का मतलब होता है तंतु, इसको बोला जाता है या रेशा बोल सकते हैं आप, रेशा बोला जाता है। और टू फैब्रिक मतलब तंतु से लेकर फैब्रिक, फैब्रिक मतलब हो गया कपड़ा। तो उस रेशे से लेकर कपड़ा तक पहुंचने की बात, मतलब उस रेशे से कपड़ा कैसे बनता है, तो ये सारी घटना जो होती है एक स्टोरी के जैसा होता है और इस चैप्टर में यही चीज़ बतलाया गया है। तो बेसिकली आपको रेशे से लेकर कपड़ा बनने की जो प्रक्रिया होता है तो इसी के बारे में इस चैप्टर में दिया गया है। तो आइए हम लोग इसको संक्षिप्त में पढ़कर देख लेते हैं। Paheli and Boojho won the first prize in a science quiz competition at their school. Paheli और बुझो के स्कूल में एक साइंस कंपटीशन रखा जाता है जिसमें उन लोगों को कुछ क्वेश्चन पूछा जाता है और उन लोग फर्स्ट आ जाते हैं, मतलब जीत जाते हैं। और जीतने के बाद उन लोगों को जो पैसे मिलता है प्राइज में, तो वो पैसे अपने मम्मी पापा के लिए कुछ कपड़े लेने के लिए वे कपड़े दुकान में चले जाते हैं। The shopkeeper explain that some clothes और फैब्रिक्स। तो वहाँ पे जाकर बहुत सारे कपड़े जब उन लोग देखते हैं तो उन लोगों को पता नहीं चलता है कि डिफरेंट डिफरेंट कपड़े किस प्रकार के हैं और क्या लिया जाए। तो वहाँ पे दुकानदार लोग उसको अलग-अलग कपड़ों के बारे में कुछ बतलाते हैं, जिसमें से कॉटन क्लॉथ के बारे में और कुछ सिंथेटिक क्लॉथ के बारे में उन लोगों को बतलाते हैं। जो कॉटन क्लॉथ होता है वो हम लोगों को प्लांट से मिलता है और सिंथेटिक जो होता है उसको मनुष्य द्वारा बनाया हुआ है, इसको केमिकल द्वारा बनाया जाता है। He also had woollen muffler and shawl. उन लोग वुलन कपड़े भी देखते हैं और उससे बना हुआ जो शॉल होता है उसको भी देखते हैं। There are many silk saris as well. और वहाँ पे उन लोग सिल्क साड़ी मतलब रेशम की साड़ियाँ जो होती है उसको देखते हैं। Paheli and Boojho felt very excited. They touch and felt these different fabrics. उन लोग बहुत ही उत्सुक हो जाते हैं इन सब के बारे में जानने के लिए और अंत में उन लोग एक ऊलन मतलब ऊन का मफलर खरीदते हैं और कॉटन साड़ी, सूती की साड़ी खरीद लेते हैं। After their visit to the cloth shop, Paheli and Boojho began to notice various fabrics in their surroundings. उन लोग जब दुकान में जाते हैं उसके बाद उन लोगों को पता चलता है कि हमारे चारों ओर, हमारे घर में, हमारे आसपास कई तरह के कपड़े, अलग-अलग तरह के कपड़े यूज होते हैं। They found that bedsheets, blankets, उन लोग क्या देखते हैं, बेडशीट देखते हैं, ब्लैंकेट कंबल देखते हैं और curtain, table cloth, towels and dusters were made from different kinds of fabric. ये सारी जितने चीज़ें हैं, पर्दे हैं, टेबल क्लॉथ है, टॉवल है, डस्टर है, ये सब सारी चीज़ें अलग-अलग प्रकार के कपड़ों से बनते हैं। Even their school bags and the gunny bags were made from some kind of fabric. और यहाँ तक कि उसके स्कूल बैग हो गए या बोरा वगैरह जो घर में बना हुआ होता है वो सब, वो भी अलग-अलग प्रकार के कपड़ों से बनते हैं। They try to identify this fabrics as cotton, wool, silk और सिंथेटिक। उन लोगों ने पहचानने का कोशिश किया इसको और वो पहचान जो है कॉटन मतलब सूती, ऊन, सिल्क और सिंथेटिक के रूप में आया। Can you also identify some fabrics? क्या आप भी इसे पहचान सकते हैं?
यहाँ पे जैसे बतलाया जा रहा है कि आप लोग भी क्या इन कपड़ों को, जो डिफरेंट डिफरेंट कपड़े हैं, क्या इसको पहचान सकते हैं। तो इसको जब तक हम लोग एक बार ठीक से देखेंगे नहीं, जब तक कोई बतलाएगा नहीं, तब तक हम लोग को पता नहीं चलेगा कि कौन सा कॉटन है, कौन सा ऊल है। इस तरह से पहचानने के लिए थोड़ा मदद लेना होगा किसी का। यहाँ पे दिया हुआ है वैरायटी इन फैब्रिक्स, यहाँ पे इसी तरह की चीज़ें दिया हुआ है। एक्टिविटी वन जो दिया हुआ है, यहाँ पे बतलाया जा रहा है कि आप किस तरह से पहचानेंगे। तो यहाँ पे देखते हैं क्या है। Visit a nearby tailoring shop, एक आसपास के टेलरिंग शॉप में चले जाइए। Collect cutting of fabrics left over after stitching, feel and touch each piece of fabric. वहाँ पे जो सिलाई होता है तो सिलाई में कुछ कपड़े काट काट कर टुकड़े जो बच जाते हैं उसको जमा कर लेने के लिए बोल रहा है और उसको छू के देखने के लिए बोल रहा है कि छुइए इसको, फिर पता कीजिए कि ये किस तरह से डिफरेंट डिफरेंट महसूस हो रहे हैं। Now try to label some of the fabric as cotton, silk, wool और synthetic after asking for help from the tailor. कि टेलर से थोड़ा मदद लेते हुए आप उनसे पूछिए और उसको मार्क कीजिए कि कौन सा क्लोथ जो है वो कॉटन है या सिल्क है या वूल है, इस तरह से उसको मार्क कर दीजिए। Do you wonder what this different fabrics are made of. तो आपको आश्चर्य होगा कि ये किस तरह से ये अलग अलग रेशों से अलग कपड़े बने हुए हैं। When you look at any fabric it seems a continuous piece. जब आप इन कपड़ों को ध्यानपूर्वक देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये बहुत ही छोटे छोटे बारीक टुकड़ों से बना हुआ है, जिसे कि यहाँ पे दिखाया गया है ये पिक्चर में। What do you notice, आप इसको देखकर क्या समझ में आता है। तो यहाँ पे एक्टिविटी टू दिया हुआ है आगे में, जिसमें क्या करने के लिए कह रहा है, select a piece of cotton fabric you label in activity one. Activity one में जिसमें आप मार्क किए थे उसमें से कोई एक कपड़ा ले लीजिए। Try to find loose thread और yarn at one of the edge and pull it out. यहाँ पे जो किनारे में कोई कपड़ा अगर निकला हुआ है, कोई धागा निकला हुआ हो, तो आप उसको खींच लीजिए, अगर लूज है तो, और लूज नहीं है तो फिर आप किसी पिन वगैरह की मदद से आप खींच लीजिए। जैसे कि यहाँ पे पिक्चर में दिखाई दे रहा है, ये इसको एक धागे को निकाल लिया गया है। यार्न्स आर विजिबल, यहाँ पे दिखाई देंगे आपको। You can gently pull one out with a pin और ए नीडल, सुई या पिन से उसको खींच लीजिए। We find that a fabric is made of a yarns arrange together. What are these yarns made of. आप देखें कि वो जो कपड़ा बना हुआ है तो इसमें बहुत सारे धागे को एक साथ व्यवस्थित अवस्था में मिलाया गया है, जिससे कि ये कपड़ा बना है। तो ये आर्म्स जो है, ये धागे जो है वो किस चीज़ से बना हुआ है, इसी के बारे में आगे मिलेगा। यहाँ पे, यहाँ पे दिया हुआ फाइबर, फाइबर मतलब हो गया जिसको तंतु बोलते हैं या रेशा बोलते हैं। एक्टिविटी थ्री आ गया यहाँ पे, take out a yarn from a piece of cotton, एक आर्न मतलब धागा वहाँ से निकाल लेना। Now press one end of yarn with your thumb, अब यहाँ से अपने अंगूठे से या उंगली से जो है उसको फैलाने की कोशिश कीजिए, उसमें से उसको स्क्रैच कीजिए। Scratch the other end of yarn along its length with your nail as shown in figure. इसमें पिक्चर में जैसे दिखाया गया है, नाखून की मदद से उसको अलग करने की कोशिश कीजिए। तो आप क्या देखेंगे, उसमें पतला पतला सा जो है रेशा दिखाई देगा, वही रेशे जिससे कि ये धागा बना हुआ है, तो पतला पतला सा दिखाई देगा, तो उसी को रेशा बोला जाता है, फाइबर बोला जाता है।
तो यहाँ पे पिक्चर में दिखाया गया है, ये है। और ये रेशा जो होता है वो बाल से भी ज़्यादा पतला होता है। You might have observed something similar when you try to thread a needle. आप महसूस किए होंगे जब नीडल में आप धागा जब डालते हैं तो वो जो रेशा होता है जो फैल जाता है, जिसकी वजह से उसमें नीडल में वो धागा समाने में दिक्कत होता है। तो वही रेशा जो होता है उसी को रेशा बोला जाता है, तंतु फाइबर बोला जाता है। This make it difficult to pass the thread, तो वही दिक्कत करता है नीडल के छेदा में जाने में, उसी को फाइबर बोला जाता है। यहाँ पे देख रहे हैं strands of thread that we see are made up of still thinner strands called fibres. वो पतली सी जो होती है उसी को फाइबर बोला जाता है। Fabrics are made up of yarns and yarns are further made up of fibres. तो फाइबर जो मतलब कपड़े जो होते हैं वो आर्न्स से बने होते हैं, आर्न्स मतलब धागों से, और धागे जो होते हैं वो रेशों से बने होते हैं, फाइबर से। Where do these fibres come from, तो ये फाइबर्स कहाँ से आते हैं, कैसे प्राप्त किया जाता है। Fibres of some fabric such as cotton, jute, silk and wool are obtained from plants and animals. तो ये फाइबर्स जो होते हैं हमें प्राप्त होता है, जैसे कॉटन के रूप में, जूट के, सिल्क और ऊल के रूप में प्राप्त होता है, जो कि पौधों और जानवरों से प्राप्त होता है। तो इन सभी फाइबर्स को जो यहाँ पे नाम दिए हुए हैं उसको नेचुरल फाइबर बोला जाता है, प्राकृतिक fibre. Cotton and jute are example of fibres obtained from plants. Cotton और जूट ये दो फाइबर्स ऐसे हैं जो हमें पौधों से प्राप्त होता है। ऊल एंड सिल्क, ये ऊल ऊन हो गया, सिल्क मतलब रेशम, ये दो फाइबर जो है हमें जानवरों से प्राप्त होता है। Wool is obtained from the fleece of sheep और गोट। ऊल हमें भेड़ के बालों से या गोट के मतलब बकरों के, बकरियों के बालों से प्राप्त होता है। It is also obtained from the hair of rabbits, rabbit के बालों से, याक हो गया उसके बालों से, या कैमल ऊँट के बालों से। Silk fibre is done from the cocoon of silk worm. Silk worm मतलब रेशम के कीड़ों से प्राप्त होता है silk fibre. For thousands of years natural fibres were the only ones available for making fabrics. हजारों सालों तक पहले हम लोग नेचुरल फाइबर, प्राकृतिक फाइबर पे ही टिके रहते थे। हम लोगों को कपड़े बनाने के लिए सिर्फ यही अवेलेबल था। इन द लास्ट हंड्रेड ईयर्स मतलब पिछले सौ सालों से मनुष्यों ने केमिकल के द्वारा फाइबर्स बना लिए हैं, जिसको सिंथेटिक फाइबर बोला जाता है, और उससे वो मजबूत कपड़े बनाते हैं। तो यहाँ पे बूझो के मन में कुछ आया हुआ है, यहाँ दिया हुआ Boojho has seen in the museum item like the one shown here, this were worn by warriors. He wants to know if this are made of some kinds of fibre. Boojho के मन में यहाँ पे आ रहा है कि बूझो ने म्यूजियम में इस प्रकार का ये जो कपड़ा दिखाई दे रहा है, म्यूजियम में इसको देखा है, जो कि उस समय योद्धा लोग जो लड़ाई करते थे उन लोग पहनते थे। क्या ये भी किसी फाइबर से बना है? अब यहाँ पे पता नहीं इसका जो है क्या जवाब होगा, बूझो के मन में जो आया हुआ है निश्चित रूप से कोई ना कोई फाइबर ही यूज हुआ होगा। उसके बाद इसमें कुछ धातु भी यूज होता था।
Substances which are not obtained from plant और एनिमल source, these are called synthetic fibre. जो फाइबर हमें पौधों या जानवरों से प्राप्त नहीं होता है उसे सिंथेटिक फाइबर कहते हैं। तो ये सिंथेटिक फाइबर मानवों द्वारा खुद ही बनाया हुआ है, जिसमें से एग्जांपल में दिया हुआ है सिंथेटिक फाइबर आर पॉलिस्टर हो गया, नायलॉन हो गया एंड एक्रिलिक हो गया। इस तरह के फाइबर्स जो हैं ये सिंथेटिक फाइबर कहलाते हैं। Some plants fibre, plants fibre में क्या दिया हुआ है, सबसे पहले कॉटन दिया हुआ है। 3.3 यहाँ पे दिया हुआ है सम प्लांट्स फाइबर्स, कुछ पौधों से प्राप्त फाइबर्स तंतु जो पौधों से प्राप्त होता है। कॉटन दिया हुआ फर्स्ट में, कॉटन जिसको रुई बोला जाता है। Have you ever made wicks for oil lamps, क्या कभी आपने देखा है कि जो लैंप होता है उसमें उसका बाती जो बनाया जाता है जलाने के लिए, तो वो रुई से ही बनता है। तो ये पहले बनता था, अभी भी बनता है, लेकिन ज़्यादातर अब जो है बिजली का यूज होता है। अगर बिजली ना रही तो फिर लोग इमरजेंसी लाइट का यूज़ करते हैं, इसीलिए बहुत कम हो गया। हो सकता है आप लोग नहीं जानते होंगे। तो पहले जो है ढिबरी बनाया जाता था या लैंप जो होता था उसमें कॉटन कपड़े का यूज होता था। This cotton wool is also use for filling mattress, quilts और पिलोज। और ये कॉटन जो होता है, यहाँ पे कॉटन बॉल दिखाया गया है। ये जो कॉटन होता है, रुई जो होता है, उस वो मैट्रेस मतलब गद्दे में भरा जाता है, रजाई में भरा जाता है और तकिए में भरा जाता है। टेक सम कॉटन वूल, तो यहाँ पे कुछ कॉटन वूल लेने के लिए कर रहा है। Put it apart and look at its edge. What do you observe? The small thin strands that you see are made up of cotton fibres. आप उसको देखेंगे, एक उल कॉटन जो है, आप बॉल एक ठो ले लीजिए, आप उसमें फैला फैला कर देखिए तो उसमें आपको पतली पतली सी रेशा दिखाई देगा और उसी से वो कॉटन बना हुआ है। Where does this cotton wool come from, तो ये आते कहाँ से हैं? तो इसके लिए क्या होता है, इसकी खेती की जाती है। यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे देखिए ये पिक्चर जो दिखाई दे रहा है, इसकी खेती होती है और इसकी खेती के लिए, इसकी खेती के लिए यहाँ पे दिया हुआ है having black soil and warm climate. तो उसके लिए काली मिट्टी सबसे अच्छी होती है और वार्म क्लाइमेट मतलब गर्म जलवायु, ठंड नहीं होना चाहिए वहाँ पे ज़्यादा, वैसी जगहों में ये उगता है। Can you name some states of our country where cotton is grown, क्या आपको पता है, क्या आप जानते हैं कि हमारे देश में किस किस राज्य में ये कॉटन प्लांट उगाया जाता है? The fruits of the cotton plant, जिसको कॉटन बॉल बोला जाता है, are about the size of a lemon. एक नींबू के बराबर होता है, इसका जो फल लगता है वो नींबू के बराबर होता है। After maturing the balls burst open and seeds covered with cotton fibre can be seen. तो ये नींबू के बराबर होता है और जब पकने लगता है तो वो अपने आप ब्रस्ट मतलब फट जाता है इस तरह से, और ये कॉटन दिखाई देने लगता है यहाँ पे जो दिख रहा है। और इसके अंदर में इसका सीड होता है, तो इसके बाद इसको तोड़ लिया जाता है। तो क्या आपने इसको इसे देखा है? संभवतः आप देखे होंगे या नहीं भी देखे होंगे। इसका जहाँ खेती होता है आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। तो इसका बीज जो होता है उसके बीज से ऑयल भी निकाला जाता है, कॉटन ऑयल। तो शायद यहाँ पे नहीं दिया हुआ है, मैंने दूसरी बुक्स में पढ़ा हुआ है।
यहाँ पे इस तरह से नहीं दिखाया गया है। From this bolls cotton is usually picked by hand. इसको हाथों से निकाल लिया जाता है, चुन लिया जाता है। Fibres are then separated from the seeds by combing. इसको हाथों से इसके बीज को निकाल लिया जाता है और इस प्रक्रिया को गिनिंग बोलते हैं, ginning of cotton. Ginning was traditionally done by hand. This days machines are also use for ginning. तो गिनिंग मतलब उसके बीज को निकालने के लिए ज़्यादातर हाथों से ही लोग यूज करते हैं, मतलब निकालते हैं। और अभी तो मशीन भी आ गया है जिससे कि गिनिंग होता है। उसके बाद जूट आ गया। यहाँ पे जूट जिसको पटसन भी बोला जाता है और जनरली लोग जूट के नाम से भी जानते हैं। Jute fibres is obtained from the stem of the jute plant. It is cultivated during the rainy season in India. Jute is mainly grown in West Bengal, Bihar and Assam. तो जूट का जो पौधा होता है उसका तना जो होता है, ये तना जो होता है स्टेम, तो उससे ही जूट प्राप्त होता है। तो तना के ऊपर में जो छाल होता है उसी को वो क्या करते हैं, जब बड़ा हो जाता है पौधा, उस पौधे को उखाड़ लिया जाता है और उसको तने सहित, उसको मतलब उसके तने को जो है पानी में कुछ दिनों तक डुबो कर रख दिया जाता है। कुछ दिनों बाद जो है उसका छाल निकलने लगता है और उसका तना अलग हो जाता है उससे, फिर उसको निकाल लिया जाता है और उसी से रेशा प्राप्त होता है। तो इस तरह का हम लोगों ने देखा है, इसीलिए मैं जानता हूँ इसको। और इसका पत्ता जो इस तरह से होता है, इसमें कुछ फल लगता है, रेड रेड कलर का होता है, उसको वह बहुत खट्टा लगता है, उसको ज़्यादातर लोग चटनी बनाकर खाते हैं। तो इस तरह से ये प्राप्त होता है। जूट हम लोगों को इस प्लांट से प्राप्त हो जाता है। यहाँ पे दिया हुआ है, the stems of the harvested plants are immersed in water for a few days. इसके तने को उखाड़ने के बाद इसको पानी में कुछ दिन तक डुबाकर रख दिया जाता है। The stem rot and fibres are separated by hand. इसका स्टेम जो होता है सड़ जाता है और इसका फाइबर बाहर निकल आता है। तो स्टेम जो होता है वो इसका फाइबर का ऊपरी जो भाग होता है वो सड़ जाता है और स्टेम बच जाता है, वाइट कलर का वो रहता है और काफ़ी लाइट रहता है, मतलब हल्का काफ़ी रहता है वो। तो इस तरह से हम लोग उसको दिवाली में यूज़ किया करते थे पटाखे जलाने के लिए। बच्चे जब हम लोग होते थे तो हम लोगों को पटाखों से डर लगता था, जिसके कारण हम लोगों को वही दिया जाता था उसका स्टेम, और हम लोग दूर से उसको जलाया करते थे। To make fibres, all this fibres are first converted into yarns. तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग इस फाइबर से कुछ भी बनाने के लिए पहले हम लोग को आर्न्स बनाना पड़ता है। आर्न्स मतलब धागा हो गया, पहले धागा बनाएंगे, उसके बाद उससे कुछ कपड़ा बनेगा। हाउ इज इट डन, मतलब इसको हम लोग किस प्रकार से कंप्लीट करते हैं धागा बनाने के लिए। तो यहाँ पे दिया हुआ है स्पिनिंग कॉटन आर्ट्स, सूत काटना, इसका होता है सूत काटना मतलब धागा बनाना। You can try making cotton yarns yourself, आप स्वयं धागा बना सकते हैं। तो कैसे बना सकते हैं, ये एक्टिविटी 4 दिया हुआ है, इसमें कुछ बतलाया हुआ है। Hold some cotton wool in one hand, cotton wool जो बॉल होता है उसको आप हाथ में लीजिए। Pinch some cotton between the thumb and forefinger of the other hand, दूसरे हाथ से आप अपना थंब अंगूठा और तर्जनी को लगाकर और उसमें gently start pulling out the cotton, और उसको खींचना थोड़ा धीरे धीरे खींचना शुरू कीजिए। While continuously twisting the fibres तो मतलब कहने का मतलब है कि उसको खींच थोड़ा धीरे धीरे खींचना है और उसको ऐंठते जाना है इस तरह से, तो उसमें क्या होगा, आपका फाइबर बनते जाएगा। Are you able to make yarn? The process of making yarn from fibres is called spinning. तो इस तरह से फाइबर्स से धागे बने, बनाने की जो प्रक्रिया होता है उसको स्पिनिंग बोला जाता है। मतलब हिंदी में अगर बोले तो सूत कातना, इस तरह से बोला जाता है। In this process fibres from a mass of cotton wool are drawn out and twisted. This brings the fibres together to form a yarn. इस प्रक्रिया में कॉटन के गोले से एक पुंज को पकड़ते हैं और उसको खींचते हैं और उसको ऐंठते हुए खींचते हैं, तो इस, इस प्रक्रिया में इस तरह से वो धागा बनते हुए जाता है। आर्न मतलब धागा, धागा बनते हुए जाता है। A simple device used for spinning is a hand spindle, also called takli. इसमें एक हाथ से यूज करने वाला एक डिवाइस, एक यंत्र यूज होता है जिसको तकली बोला जाता है। यहाँ पे एक तकली का पिक्चर दिया हुआ है। ये जो लंबा सा छड़ी सा दिखाई दे रहा है इसको यार्न बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। इसके अलावा यहाँ पे दिया हुआ है फिगर 3.10 में दिया हुआ है। Another hand operated device use for spinning is charkha. Picture 3.11 में दिया हुआ है। तो दूसरा ये डिवाइस होता है चरखा होता है जिसके द्वारा स्पिनिंग किया जाता है, मतलब सूत काटा जाता है, धागा बनाया जाता है। Use of charkha was popularised by Mahatma Gandhi as part of the independence movement. Mahatma Gandhi charkha use किया करते थे, उपयोग करते थे और काफ़ी प्रचलित था। महात्मा गांधी और चरखा एक साथ दिखाया जाता है और ये उनके आंदोलन, स्वतंत्रता आंदोलन का पार्ट था। Encourage, he encourage people to wear. चरखे से जो धागे बनाए जाते हैं उससे जो कपड़ा बनता है उसे खादी वस्त्र कहते हैं। उस समय गांधी जी ने सभी लोगों को बतलाया था कि ब्रिटेन के द्वारा बना हुआ, उनके मिल से बना हुआ जो कपड़े आते थे उसको पहनना नहीं है, उसको बहिष्कार करना है और खादी वस्त्र को पहनना है। जब हमारा देश आज़ाद हो गया तो यहाँ पे 1956 में, तो उस समय भारत सरकार ने सभी को खादी वस्त्र पहनने के लिए प्रोत्साहित किया। इससे क्या होगा कि गाँव में लघु उद्योग बढ़ेगा। Spinning of yarn on a large scale is done with the help of spinning machine. तो आज के समय में अब हाथों से बहुत कम बनाया जाता है, अब स्पिनिंग मशीन से बनाया जाता है। After spinning yarn are use for making fabrics. और जब स्पिनिंग का कार्य खत्म हो जाता है तो उससे फिर फैब्रिक्स मतलब कपड़े बनाए जाते हैं। तो यहाँ पे कपड़े बनने का यहाँ पे दिया हुआ है process. There are many way by which fabric are made from yarn. तो बहुत अलग अलग तरीके हैं, कई तरीके हैं यार्न से फैब्रिक बनाने का, मतलब धागे से कपड़े बनाने का। The two main process are weaving and knitting. इसमें दो सबसे मुख्य प्रोसेस है, वीविंग एंड निटिंग। फर्स्ट में यहाँ पे दिया है वीविंग। इसमें एक्टिविटी दिखाया गया है, एक्टिविटी 2 में बतलाया गया था कि आप देखे होंगे कि उसमें जो है दो सेट होता है फैब्रिक बनाने का, कपड़ों का जो होता है उसमें एक इस तरह से वर्टिकल हो गया और एक हॉरिजॉन्टल इसी तरह से होता है। दो सेट होता है धागे का, यहाँ पे लिखा हुआ है two sets of yarns arrange together, एक साथ उसको अरेंज किया जाता है। The process of arranging two sets of yarn together to make a fabric is called weaving. तो इसको बोला जाता है बुनाई, कपड़े का बुनाई, दो सेट से जब बुना जाता है। Let's try to weave some paper strip. यहाँ पे पेपर का, यहाँ एक्टिविटी फाइव जो दिया हुआ है, तो पेपर का दो सेट लेने के लिए यहाँ कह रहा है और उसको दोनों को काट लेना है इस तरह से, जैसे कि यहाँ पे बतलाया गया इक्वल थर्टी सेंटीमीटर ईच सीट, उसको काट लेना है, फिर उसमें लंबा लंबा बना देना है। आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे पिक्चर दिखा दिया हुआ है, ये जो पिक्चर दिया हुआ है यहाँ पे ये रेड कलर का एक कागज़ ले लिया गया है और यहाँ पे ग्रीन कलर का। इसके बाद फिर इसमें पतला पतला पट्टी यहाँ पे जैसे काटा गया है उसी तरह से काट देना है। यहाँ पे जो रेड कलर का पट्टी दिखाई दे रहा है, यहाँ ग्रीन कलर का दिखाई दे रहा है, और इसको फिर इस तरह से बुनना है। तो आपको उतना पता नहीं चलेगा, आप समझ लीजिए कि उस तरह से अगर बुना जाए तो ये इस तरह से बन जाएगा। तो इसी तरह का कपड़े जो होते हैं, जो बुनाई होता है उसका भी इसी तरह से प्रोसेस यही होता है, इससे बुना जाता है। और यहाँ पे बुनने का जो मशीन होता है यहाँ पे दिया है pattern after weaving all the strips, मतलब बुनाई होने के बाद इस तरह से दिखने लगता है। तो इसको हैंडलूम में बुना जाता है, या तो हाथ वाला हैंडलूम हो गया या मशीन वाला। इस तरह से बुनाई का कार्य कंप्लीट होता है इन ए सिमिलर मैनर, मतलब दोनों चीज़ों में, मतलब हाथ वाला और मशीन वाला दोनों में एक ही तरह का काम होता है। Two sets of yarn are woven to make a fabric, दो सेट का धागा जब एक साथ व्यवस्थित होता है तब फिर कपड़ा बनता है। The yarns are much thinner than our paper strips, जो कागज़ का स्ट्रिप्स जो पट्टी लिया गया था उससे धागा बहुत पतला होता है, तो उसको बनाने में काफ़ी मुश्किल होगा, तो उसके लिए मशीन से बनाया जाता है। Weaving of fabric is done on looms, करघा जिसको हिंदी में बोला जाता है, करघे से ये काम कंप्लीट होता है। The looms are इधर हैंड ऑपरेटेड और पावर ऑपरेटेड। पावर ऑपरेटेड मतलब हो गया मशीनरी, या तो हाथ से बनाया जाता है या मशीनरी बनाया जाता है। तो इसको ये जो करघा हैंडलूम होता है इससे भी आज भी काम चलता है। निटिंग, निटिंग हो गया, इसमें एक ही धागा रहता है। निटिंग जो बुनाई होता है इसको बंधाई करते हैं, इसको वैसे तो आम भाषा में इसको भी बुनाई ही कहा जाता है। तो इसमें जो आपका स्वेटर वगैरह जो बुनाई होता है, स्वेटर हो गया, मफलर हो गया, उस तरह का जो उलन कपड़े होते हैं उसमें निटिंग एक धागा रहता है, इसका यूज होता है। Have you notice how sweaters are knitting, कि तुमने कभी देखा है कि स्वेटर किस प्रकार से बुने हुए होते हैं। ये निटिंग इज सिंगल आर्न, तो बुनाई इस तरह का जो निटिंग होता है इसमें सिंगल आर्न होता है, मतलब एक धागा होता है उसमें। यहाँ पे एक गोला रखा गया है, यही धागा बुनाई में चलता है। Use to make a piece of fabric, तो एक ही धागा का उपयोग किया जाता है यहाँ पे कपड़े को बनाने के लिए। Have you ever pulled the yarn from a torn pair of socks, कभी आपने देखा है कि एक धागा जब सॉक्स से बाहर निकल जाता है तो फिर क्या होता है, व्हाट हैपन, क्या होता है। A single yarn gets pulled out continuously as the fabric gets unravelled. कहने का मतलब है कि अगर एक धागा आपके मोजे से बाहर आ जाता है, आप उसको खींचते रहिए, वो खिंचाते रहेगा और कंटिन्यूसली अगर लगातार आप खींचते रहते हैं तो पूरा मोजा जो है एक धागा बन जाएगा।
Socks and many other clothing item are made of knitting fabrics. जैसे कि मोजा इस तरह से नीटिंग प्रोसेस से बना हुआ है, उसी तरह से कई सारे कपड़े ऐसे होते हैं जो नीटिंग प्रोसेस से बनते हैं। Knitting is done by hand and also on machines. तो नीटिंग का प्रोसेस, उसका कार्य जो है वो हाथ से किया जाता है और मशीन से भी होता है। अब यहाँ पे पहेली के दिमाग में कुछ आ रहा है। पहेली वांट्स टू नो, पहेली जानना चाहती है, if you have seen any fabrics that are made of the fibres on the outer covering of coconut. क्या आपने कभी देखा है जो नारियल के, नारियल का मतलब रेशा जो होता है, उसके ऊपर में रेशा होता है, उससे कुछ बना हुआ, कुछ कोई कपड़ा बना हुआ देखा है? तो मुझे तो नहीं लगता है कि मैंने उसका कपड़ा बना हुआ देखा है, लेकिन हाँ उसका रस्सी बना हुआ देखा है। नारियल का रेशा जो होता है उससे रस्सी बनता है। इसके अलावा और भी कुछ बनता होगा, तो जहाँ पे नारियल ज़्यादा लगता है उधर कुछ बनता होगा। What are this fibres normally use for? नारियल का जो रेशा होता है वह सामान्यतः किस रूप में उपयोग होता है? तो रस्सी तो मैंने नारियल का रेशा का बना हुआ देखा है, आप लोग भी देखे होंगे। और इसके अलावा इसको लोग नहाने के लिए भी उपयोग करते हैं, जैसे शरीर को रगड़ने के लिए। इसके आगे क्या है? Weaving and knitting are used for making different kinds of fabric. बुनाई और बंधाई को अनेक प्रकार के कपड़ों को बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। This fabrics are used for a variety of clothing item. और ये कपड़ों से पहनने के लिए अनेक प्रकार के ड्रेस बनाए जाते हैं। हिस्ट्री ऑफ क्लोथिंग मटेरियल्स, वस्त्र बनाने के लिए जो भी सामान यूज हुए उसका इतिहास के बारे में यहाँ पे बतला रहा है कि वे हमें कैसे पता चला। Have you ever wondered what materials people used in ancient time for clothes? क्या आपने देखा है कि पुराने ज़माने में लोग पहनने के लिए क्या उपयोग करते थे प्राचीन काल के लोग? It appears that in those time people use the bark and big leaves of trees और animals skin and fur to cover themselves. उस समय में लोग या तो बार्क मतलब पेड़ का छाल पहनते थे, या फिर बिग लीव्स मतलब बड़े-बड़े पत्तियों को पहनते थे, या फिर जानवरों के चमड़ियों को पहनते थे। एनिमल स्किन और उसके फर जो होते थे, उसका रोएदार जो चमड़ी होता था उसी को वो लोग अपने शरीर को उसी से ढकते थे। After people began to settle in agricultural community, जब लोग एक जगह व्यवस्थित होकर रहने लगे, कृषि उगाने लगे, उसके बाद they learn to weave twigs and grass into mats and baskets. उन लोगों ने सीखा बुनने के लिए ट्विग मतलब पतली पतली टहनियाँ और घास से इन दोनों को मिलाकर इन लोगों ने मैट्स मतलब चटाई बनाने के लिए और बास्केट टोकरियाँ बनाने के लिए सीखा। वाइन्स एनिमल फ्लीस और hair were twisted together into long strands. लताओं को और जानवरों के बालों को ऐंठ कर, एक साथ ऐंठ कर वे लोग लंबी लड़ियाँ बनाते थे, रस्सी जैसा पतला पतला बनाते थे। This were woven into fabrics, और उससे वो बुनकर कपड़े बनाया करते थे। The early Indians wore fabrics made out of cotton that grew in the regions near the river Ganga. प्राचीन भारतीय जो थे वे कॉटन से मतलब सूती से बने हुए वस्त्र पहनते थे, जो कि गंगा नदी के किनारे उगाया जाता था कॉटन प्लांट्स को। फ्लैक्स Flax is also a plant that gives natural fibres. Flax भी एक ऐसा पौधा है जो नेचुरल फाइबर हमें प्राप्त करता है, नेचुरल फाइबर देता है। In ancient Egypt cotton as well as flax were cultivated near the river Nile and were used for making fabrics. पुराने इजिप्ट में, प्राचीन इजिप्ट की बात कर रहा है, वहाँ पे कॉटन को उसी तरह से, मतलब फ्लैक्स का पौधा जो होता है उसी तरह से उगाया जाता था जैसे कि कॉटन प्लांट को अभी उगाया जाता है, और उसकी खेती किया जाता था near the river Nile, Nile नदी के नज़दीक में, और उसी से वे लोग कपड़े बनाया करते थे। In those days stitching was not known. उन दिनों लोग सिलाई करने के लिए नहीं जानते थे। People simply draped the fabrics around different parts of their body. लोग सामान्य रूप से फैब्रिक्स को अपने शरीर में ढक लिया करते थे, शरीर के अलग-अलग भागों को ढकते थे। Many different ways of draping fabrics were used. Fabric से शरीर को ढकने के लिए कई अलग-अलग तरीके वे यूज किया करते थे। With the invention of the sewing needle, people started stitching fabrics to make clothes. सिलाई सुई के आविष्कार के साथ ही लोगों ने फैब्रिक से कई प्रकार के कपड़े सिलना शुरू कर दिए। Stitched clothes have gone through many variation since this invention. इस आविष्कार के बाद लोग विभिन्न प्रकार के कपड़े सिलने लगे। But it is not amazing that even today sari, dhoti, lungi और turban is used as unstitched piece of fabric. लेकिन क्या यह एक आश्चर्य की बात नहीं है कि आज भी लोग साड़ी, धोती, लुंगी और पगड़ी को बिना सिले कपड़ों के रूप में उपयोग करते हैं? बिल्कुल ये आश्चर्य की बात है। कल भी बिना सिए ही इन सारी चीज़ों का उपयोग होता था और आज भी उसी प्रकार से यूज हो रहा है। Just as there is a large variety in the food eaten all over our country, a large variety exists also in fabrics and clothing items. जिस प्रकार से पूरे देश में खाने पीने के वस्तुओं में अनेक विविधताएं पाई जाती है, मतलब लोग अनेक अनेक प्रकार के खाद्य पदार्थों को खाने में उपयोग करते हैं, उसी तरह से पहनावे में भी अनेक प्रकार के वस्त्रों का उपयोग करते हैं। इसमें अनेक प्रकार की विविधताएं देखी जाती हैं। तो यहाँ पे इस चैप्टर का ये सारांश दिया हुआ है। मेन चीज़ जो हम लोग इस चैप्टर में सीखे ये है cotton rolls ginning. Cotton rolls या कॉटन बॉल्स इसको बोलिए, वो जो होता है पौधे से प्राप्त होता है, वहाँ से हम लोग गिनिंग करते हैं, मतलब उसको हाथों से अलग करते हैं, उसके बीज को और कॉटन वूल को वहाँ से अलग करते हैं। फिर फाइबर, उसके तंतु जो हमें प्राप्त होते हैं उसको स्पिनिंग करने के बाद हमें मिलता है स्पिनिंग, मतलब सूत की कताई करना, उससे धागा बनाना, अर्न मिलता है, धागा मिल जाता है। और वहाँ से जब धागा प्राप्त हो जाता है तो या तो हम निटिंग प्रोसेस के द्वारा या फिर वीविंग प्रोसेस के द्वारा हम फैब्रिक बनाते हैं, मतलब कपड़े बना लेते हैं। यह चैप्टर का पूरा सारांश हो गया, इतना ही में दिया हुआ है, जो कि हम इतने लंबे चैप्टर को पढ़ें। और यहाँ पे इसमें कीवर्ड्स दिया हुआ है इसका, तो कीवर्ड्स मैं आपको आगे बना कर दे दूंगा। और इसके अलावा और ये एक्सरसाइज है इसका, यहाँ पे दिया हुआ है 1 2 3, 3 नंबर में फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है, 2 नंबर में ट्रू फॉल्स दिया हुआ है और कुछ क्वेश्चंस दिया हुआ है 4 5 6 में। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर कंप्लीट करके दिखाता हूँ। यह है चैप्टर 3 का क्वेश्चन आंसर। सबसे पहले कीवर्ड्स दिया हुआ है cotton wool. Cotton wool grown from cotton plants. It is a natural fibre and used for making fabrics. Fabric, a fabric is made up of yarns arranged together. Fibre, the thin strands of thread are called fibres. Knitting, the making process of a piece of fabric used to a single yarn is known as knitting. Spinning, the process of making yarn from fibers is called spinning. Weaving, the process of arranging two sets of yarns together to make a fabric is called weaving. Yarn, a continuous strands of twisted fibers is called. Question number 1, classify the following fibers as natural और सिंथेटिक। नायलॉन, वूल यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें से पहचानना है कौन सा नेचुरल फाइबर है और कौन सा सिंथेटिक फाइबर है। तो यहाँ पे आंसर दिया हुआ है natural fibres wool, cotton, silk, jute. Synthetic fibres nylon, polyester. Question number 2 जिसमें कि ट्रू फॉल्स बतलाने के लिए कहा गया है, yarn is made from fibres, तो ये सही है। Spinning is a process of making fibres, ये फॉल्स है, फाइबर्स बनाने का ये प्रोसेस नहीं है, स्पिनिंग के बाद आर्न बन जाता है। Jute is the outer covering of coconut, तो कोकोनट का आउटर कवरिंग जूट नहीं होता है, वो स्टेम से बनता है, पौधे का स्टेम से, इसलिए फॉल्स है। The process of removing seed from cotton is called ginning, ये ट्रू है, कॉटन से उसके सीड को अलग करने की प्रक्रिया को गिनिंग कहते हैं। Weaving is yarn makes a piece of fabric, weaving के जरिए फैब्रिक बनाया जाता है, मतलब एक प्रोसेस है, ये सही है। Silk fibre is obtain from the stem of a plant, ये फॉल्स है क्योंकि सिल्क फाइबर जो है एक सिल्क वर्म जो होता है उससे मिलता है। Polyester is a natural fibre, false है, ये नेचुरल फाइबर नहीं है। Question number 3, fill in the blanks, यहाँ पे भरने के लिए कहा गया है, तो यहाँ पे जो ब्लैक लेटर में लिखा गया है वो भरा हुआ है, ये आंसर हो जाएगा, इसको आप भर सकते हैं। और question number 4, from which parts of the plant cotton and jute are obtain, तो कॉटन प्लांट के किस भाग से और जूट प्लांट के किस भाग से पाया जाता है। Cotton is obtain from the fruits of the cotton plant called cotton bolls. Jute fibre is obtain from the stem of the jute plant, तो जूट जो होता है वो जूट प्लांट के स्टेम से पाया जाता है। Name two items that are made from coconut fibres, coconut fibre से बनने वाले दो आइटम्स का नाम लिखने के लिए कहा गया है। Jute bags, ropes and foot mats, यहाँ पे 3 दिया हुआ है, आप इसमें से 2 भी लिख सकते हैं। और ये लास्ट क्वेश्चन है, explain the process of making yarn from fibre. The process of making yarn from fibres is called spinning. In this process fibres from a mass of cotton wool are drawn out and twisted. This brings the fibres together to form a yarn. Spinning is done at home using simple devices like hand spindle, जिसको तकली बोला जाता है, एंड चरखा यूज किया जाता है। On a large scale is done with the help of spinning machines. तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर। और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।